गुद्ध मॉर्निग लगास दिस न्यू अनफीज़ ट्लास इन विच तुड़ेश वी अर गोईंग तुट्ट आर यू शुस्टम डाट इस रास्पाइरे रिश जुस्टम CVS हमारा complete हो गया है next system है respiratory system respiratory system वो system है जो की gases का exchange करता है हमारे को environment के variation से और pathogen से बचाता है sound produce करता है और कोई भी olfactory stimuli आया है सुनने वाला उसको detect करने काम भी करता है respiratory system तो respiratory system वो system है जो blood और air के बीच में gases को exchange करता है air को उस surface से exchange करने में मूँ करने में helpful होता है यह exchange surface को protect करता है किसी भी environmental variation से या pathogen से sound को reproduce करेगा और जो भी द्वहनी stimuli आ रहे हैं olfactory वाले actually stimuli आ रहे हैं सुनने वाले उनको भी टेक करता है किस तरह की यह olfaction है यह क्या है यह चीज़ भी टेक करने काम respiratory system करता है अब actually respiratory system में क्या-क्या components involved रहते हैं तो देखिए सबसे पहले जो चहरे वाला पार्ट है that is nose nasal cavity और paranasal sinuses respiratory के सबसे पहला पार्ट यह होता है उसके बाद यह आगे मुह करते वह आगे बढ़ते वह pharynx then larynx then trachea फिर bronchi और फिर bronchi लंक्स में जाकर खुल रहे हैं bronchiols और alveoli के द्वारा लंक्स के अंदर bronchiols जो bronchi के और छोटी branches हैं और फिर air filled sack होते हैं जिसको alveoli कहते हैं जो gases का exchange करने का काम कर रहे होते तो यह सारे के सारे components respiratory system के होते हैं इन में से जो पहले के शुरुवात वाले जो components है initial components वह मैंने आप लोगों को throat में पढ़ाए थे और nose में पढ़ाए थे आपने ENT पढ़ा था ना तो ENT के अंदर जो nose और throat वाला part था वह हमारा respiratory system का ही part था तो हम इस चीज को detail में पढ़ चुके हैं पर फिर भी क्योंकि respiratory system पढ़ रहे हैं तो हम इसको पढ़ेंगे और दूसरा मैं बता दूँ के initialy जो है मैं आपको जैसा अकसर मैं करवाती हूं कि first two classes में केवल अपना respiratory का introduction ही चलेगा फिर उसके बाद हम इन चीजों को detail में पढ़ेंगे कि क्या process कैसे चल रहा है तो अभी हमारी introductory class है respiratory की anatomy की अब देखिए respiratory system का organization कैसा है तो यह जो हमने respiratory system की components अभी अभी पढ़े थे वो सारे इस diagram के अंदर बताई हुए है diagram के अंदर सबसे पहले बाहर देखिए nose है nose के अंदर जाते वह आपको nasal cavity दिखाई दे रहे हैं बढ़ा करूं nasal cavity nasal ko की दिखाई दे रहे हैं फिर इसके बाद आपको यह near दिखाई दे रहे हैं internal near इसके अलावा यहां पर sinuses भी पाए जा रहे हैं frontal sinus उपर की तरफ दिखाई दे रहे हैं nasal cavity के पास आप दर पीछे की side जो है वो आपको sphenoidal sinus दिखाई दे रहे हैं इसके अलावा यह नोज आगे ट्रेवल करता हुआ फैरिंग्स में खुल रहा है फैरिंग्स आगे जाता हुआ लैरिंग्स वगेरा में खुले गाह और इसोफेगस से जुड़ा हुआ यह पार्ट दिखाये गए यह लैरिंग्स आगे जागर के ट्रेक्या ट्रेक्या जो है व दो पोर्शन होते हैं एक तो कंड़क्टिंग पोर्शन और एक रेस्पाइरेटरी पोर्शन कंड़क्टिंग पोर्शन एयर मुवमेंट को कंड़क्ट करवाता है नेयर से लेकर स्मॉल ब्रॉंक्योल तक नेयर से एक्स्टरनल नेयर से लेकर के स्मॉल ब्रॉंक्योल तक एयर movement को conduct करवाने का काम जाए, वो conducting portion का है जबकि respiratory portion में gaseous exchange का region आ रहा होता है respiratory bronchiol और alveoli, यह दोनों यह काम करती है gases का exchange करेंगी, तो near से लेकर bronchiol तक तो है conducting portion और फिर bronchiol और alveoli मिलकर के बनाएंगी respiratory portion जहां पर gases जो है वो exchange होती है अब सबसे पहला जो external structure जो body में आपको दिखाई देरा respirator का that is nose nose के अंदर external layers होते है vestibule होते है, cavity होती है external layers जिसको आप nostril भी कहते हैं जहां से air आपकी body में घुसती है इसमें nasal vestibule पर hairs की lining पाई जाती है जो की बाहर से आने वाली air को filter करनेया काम करती है ताकि कोई भी micro foreign particle आपके नाग के अंदर घुसना जाए अब vestibule जो है हमने का इसमें nasal vestibule होती है vestibule nasal cavity में खुलती है hard plate के दुआरा nasal और oral cavity separate हुई भी रहती है nasal cavity में खुल रहे हैं तो nasal cavity और oral cavity किसे separate है एक hard plate से फिर ये cavity continue होती है internal layer के दुआरा nasal pharynx में जाती है internal layer से होती भी कहां जा रही है nasal pharynx के अंदर nasal cavity खुल रही है जो की soft plate इस nasal pharynx को underlies nasal pharynx, nasal pharynx से नीचे क्या है soft plate है इसके अलाबा airway की lining जो है respiratory epithelium की बनी हुई होती है अब ये चीज़े अच्छे से देखे भई नोज, nasal cavity और pharynx तो देखो अपन external layer से start करें right side में आपको external layer दिखाई दे रहा है ये अंदर इसके nasal vestibuli पाई जा रही है देखो nasal vestibuli और नीचे oral cavity के बीच में क्या है ये hard plate है right side ही देखते रही है और कहीं जाने की जरुक नहीं है उपर आपको nasal vestibuli दिखाई दे रही है नीचे आपको oral cavity दिखाई दे रही है और इन दोनों को separate ये nasal vestibuli और ये पूरा पूरा पाट nasal cavity बनाता है ये पूरा आपको जो orange कलर का पाट दिखाई दे रही है और नीचे जो light pink cream कलर का पार्ट है वो है oral cavity और इन दोनों को separate कौन कर रही है ये hard plate separate कर रही है इसके बाद nasal तीन nasal cockley sorry कौंकी आपको दिखाई गए है diagram के अंदर फिर sinus का पार्ट जो सबसे उपर है frontal sinus है इसके बाद ये जो external layer है वो आगे continue होता हुआ यहां से auditory tube एंटर करते ये part दिखाया गया है फिर ये soft plate है जो की separate कर रही है separate क्या कर रही है बल्कि ये floor बना रही है इसके नीचे underlying अपने बोला था न nasal pharynx के नीचे ये soft plate है फिर palatine tonsil की structure दिखाई गए then oro pharynx ये पूरा diagram अपने पढ़ा था नोज थ्रॉट मैंने पढ़ाया ये पूरा अच्छे से आपको then ये epiglottis philp-like structure है philaryngio pharynx, physglottis, vocal fold और esophagus यहां पर आपको tongue, mandible, hired burn, thyroid cartilage cricoid cartilage और trache आपको दिखाई दे रहा है अब इसके बाद सबसे पहले अपन respiratory mucosa पढ़ रहे हैं, जो कि respiratory epithelium plus supporting connective tissue होता है उसके साथ में mucos gland पाई जाती है जो कि इसकी mucosa को बनाएगी mucosa किसे बनी, respiratory epithelium plus supporting connective tissue with mucos gland ये nasal cavity को line किये हुए रहती है मतलब उसको, उसकी lining उसके अंदर रूनी सतह यही बना रही है nasal mucosa और पूरे airway की अधिकतर सतह जो इसी mucosa की बनी होती है इसमें goblet cells और gland cells पाई जाती है जो कि mucos का secretion करते है ये points याद रखना है, mucos कहां से secret होता है goblet cells से, तो अगर किसी बिमारी के अंदर goblet cell का hyperplasia हो जाए hyperplasia मतलब होता है number बढ़ जाना बढ़ेंगे भी बेमारी का नाम है acute bronchitis bronchitis में goblet cell का hyperplasia हो जाता है जिससे की mucos का formation mucos का संदिसस ज्यादा होने लग जाता हो mucos जमा हो जाता है चाती में कफ जम जाना आपन बोलते है ना अंभाशय में वो यही चीज़ है म्यूकस जो है वो ट्रैप करता है किसी भी बाहर की डर्ड को किसी पैथोजन को या कोई भी फॉर्न पार्टिकल वगर आ रहा हो उसको ट्रैप कर लेगा ताकि वो अपने अंदर respiratory system में घुसने ही पाता इसके अलावा celiated cells जो है वो पाई जाती है म्यूकस को म्यूकस को può करने场 काम करते हैية यह वी से Judy करके जाती है इसरीटेंट्स इस्तिमिछ टे क्रीशन अगर कॊई इलिटेंट आता होता है तो वो इस म्यूकस के सिकडिशना को स्कूलेट sweating भी करने काम कर रहा होता है तो ऐसकी जिन लोगोंं के अंदर किसी इरेण top신 के स्दिमिलेट हो जाता है तो ऐसे परसंदक यंदर कंडीशन देखन देखने here that is running nose if नाख से लोगों के हर समय बहती रहती है रनी नोस देखने को मिल रहा होता है, मुकस का सीक्रेशन नाक बहने लग जाते हैं, मुकस यह लिक्विट पार्ट है, जो नाक को भरा भरा फील करवादे तर वो बहना भी स्टार्ट नाक बहती रहती है, ऐसे लोग में जब अपने जो खाम भार कुछ हो जाता है, ऐसे देख अब देख लीजे अच्छे से डाइग्राम को, यह नॉर्मल सेल्स है आपके रैस्पार्टरी सिस्टम की, सीलेटेड कॉल्यमनर एपिथीलियल सेल्स, जो लोग चेन समोकर होते हैं, उनके अंदर यह कॉल्मनर एपिथीलियल सेल्स, स्क्वैमस एपिथील सेल्स से रीप्ले और यह मुकस की ऊपर लेयर है, यह मुकस का मुवमेंट दिखाए गया फैरिंग्स तक, यह रैस्पार्टरी एपिथीलियम की पिक्चर, रियल में ऐसे दिखती है, अब फैरिंग्स में तीन रीजन्स होते हैं, फैरिंग्स यानि थ्रॉट जिसको आम भाशा में थ्रॉट क और इसके बाद लेयरिंग्स में लेयरिंग्स, और इसके बाद लेयरिंग्स में लेयरिंग्स, और इसके बाद तीसरा पार्ट है लेयरिंग्स, अब लेयरिंग्स, इससे पहले हमने पढ़ा था फैरिंग्स, फैरिंग्स खता में इसके बाद लेयरिंग्स, लेयरिंग्स को अपन voice box b कहते हैं यह 9 cartilages का बना हुआ होता है इसमें glutis के द्वारा air वो pass होती है epiglottis से covered रहती है swallow ing के द्वारान यह glutis epiglottis से swallowing के द्वारान जब हम कोई चीज़ निकल रहे हैं तो यह covered रहती है ताकि solid liquid airway जो है liquids out of airway यह चीज़े जो है airway से दूर ही है कोई भी सॉलिड कोई भी लिगवर्ट चीज अंदर ना घुछ सके यह लास्टिक का बना हुआ होता है और ट्रु वोकल कोड को सपोर्ट करन्या काम करता है जो आप एर को एकसेल करते हो वही वाइबरेट करती है और साउंड उसी की वज़े से प्रड्यूस हो रहा होता है यह लैरिंग्स है जिसका वोइस बॉक्स कहते हो नौ काटले से बना हुआ है यह लैरिंग्स और वोकल कोड की अनाटमी डाग्राम के अंदर दिखाई गई है यह उपर का पार्ट लैरिंग्स दैन ट्रेकिया लैरिंग्स में देखे यह उपर एपी ग्लॉट्स सबसे उपर दिखाई गई है जो कि फ्लिपलाइ की स्ट्रक्ट्टर खोलने बंद करने काम करें अंदर हायोड बॉन दिखाई गई है एक्स्टेंसे लिगामेंट से यह उपर दिखाई गई है तो यह आपके लैरिंग्स की अनाथमी है क्वेशन आए तो यह डाइग्राम आपको बनाना है एसे पूछे जाते हैं बही शौट नोट्स पूछाते हैं सब जिते भी नाम अपन ले रहे हैं अभी रेस्पार्टर में उन सब के उपर शॉर्ट न इंटेलियो काटलेज कर्टलेघ बने दिस दिटेह ओं गाठिलेज के रें और ट्रेकेल कार्टलेज को पीछे आदे होते हैं सी-शियप की रिंग्स होती है अर्ह रहे बनाय कर्टलेज में यह वंईerson को इस डाइग्राम में दिख रहा है एंटीर पोरिशन जोटीयो कोड् ये Corniculate Cartilage, Cuniform Cartilage, अभी तेज सारे Cartilage का नाम आ रहा है, क्यों आ रहा है क्यों हमने का ना 9 Cartilage होते हैं भई, तो 6 तो आपको इसी diagram के अंदर दिखाई दे रहे हैं Cartilage, अभी यहाँ पर देखिए भई, एंटिरियर उपर से व्यू दिखाया गया है, लेरिंग का एंटिरियर पोस्टर दोनों एक साथ दिखाई गया है, उपर से दिखा रहे हैं, तो आगे और पीछे दोनों का दिखाई दे रहे हैं, जिसमें Corniculate Cartilage और Glottis दिखाई दे रहे हैं, क्यूनिफर्म Cartilage दिखाई दे रहे हैं, वोकल कोड आपको एकदम अच्छे से बड़े करके बताए गए हैं, यह अपी Glottis है, और यह टंग की रूट है, तो इस ट्रक्टर से आप चीजों को अच्छे समझ सकते हैं, डियाग्राम को देर तक इन तीनों डियाग्राम को देश्च में कके बोलते और ना बोलते हो पास और झूस आप अलब जा रहे तो पाट दिखाया गया है, तो इसको समझने के कोशिश करें, यह वापस अनदर ड्याग्राम, अभी इतना सारे डियाग्राम आप सोच रहे हों यह प्छे रहे और यह डिए यह ब्याग्राम जी ना कि अंदर इस्ट्रक्चर ही तो देखनी है अपन को तो यह डाग्राम खुद से देखिए चीजों को समझने कोशिश करिये ना नेक्स ट्रक्चर ट्रेक्या फैरिंग्स हो गया लेरिंग्स हो गया वकल कोड हो गया ट्रेक्या जिसको अपन विंड पाइप कहते हैं सीरेटियों के काथलेच के रिंग से जसमें पाई जाती है यहां पर कार्ट्रेचिया फोड की बॉल से आप THक्रट्रेच तो एलग्स प्रसी ने बढब को निगलने के समय के Кई बात बताई गई है त्रेक्या जो है डिस्टॉर्ट होते हैं उसकी शेप बिगड़ जाएगी उस समय अब यह ट्रेक्या के अनाथमी देखिए भई यह हायद बॉन दन लारिंस और उसके पूरा ट्रेक्या अच्छे से जो की रिंग से करवर्ड हुआ है ट्रेक्या कार्टिले इसमें दिखाया ग मसल यह स्मूद मसल एक तरह कि वह बताई गई है रेड रेड सा यह मस्कुलर पार्ट थै रैस्पारीतरी अपिथीलियम यह इसके बड़ चाटिले जो आदासा ज़तले जो इसको कवर किया और यह मूच ग्लैन बीच बीच में पाई जती मूच ग्लैन मूच का से क्रीशन कर होती है नाओ ट्रेक्या खतम ब्रॉंकाई पढ़ते हैं ट्रेक्या दो ब्रॉंग दो ब्रांच बनाती है लेफ्ट और राइट जिसको अपन प्राइमरी ब्रॉंकाई कहते हैं प्राइमरी ब्रॉंकाई फिर ब्रांच बनाएगी और सेकंडरी ब्रॉंकाई बन जाएगी उससे और ये secondary bronchi ventilate करती है लोब को secondary bronchi की branch टश्री bronchi में खुलेगी तो देखिए ट्रेकिया जो है हमने बोला ट्रेकिया दो branches बना रही है left और right primary bronchi primary bronchi फिर branch बनाएगी जिसे secondary bronchi बनेगे secondary bronchi की branch से टश्री bronchi बनेगे टश्री bronchi की branch branch वापस repeat होती है जहां cartilage decrease हो रहा smooth muscle cells increase हो रही है वहां पर ऐसा देखना वहता है कि ट्रेकिया ब्रांच हो रही है cartilage decrease हो जएगा उस जगह पर जाएं ट्रेकिया ब्रांच repeat हो रही हो गी और वहां पर smooth muscles increase हो जाएगी now bronchiols bronchiols में cartilage नहीं पाये जाता जिनका डायमेटर एक मिरी मेटर से भी कम होता है जो चोटी-चोटी पतली-पतली स्ट्रक्चर्स हैं टर्मिनल ब्रॉंकियों जो है वह एर को सिंगल लॉब्यूल के अंदर डिलीवर करता है वाल की स्मूध मसल जो है उसको कौन कंड्रोल कर रहा है आपका अटोनॉमिक करवाएगा जबकि परा-sympathetic nervous system bronchoconstriction करवाता है याद रखना है यह पॉइंट हाला है कि हमने नर्वर सिस्टम में पढ़ा था पर फिर भी यहां पर भी पढ़ लेते हैं याद कर लेते हैं यहां मैं याद करने के लिए क्यों कह रही हूं सा काना बता देती हूं सेकेंड जब आप फामेको लॉजी पढ़ेंगे वहां पर ANS अलग से हम पढ़ते हैं उसके अंदर यही पढ़ते हैं कि कौन सा sympathetic जो है वो क्या-क्या काम करता क्यों कि उसी के according हम drug जो है वो प्रिस्काइब करता है पेशन को जैसे कि किसी को एस्तेमा हुआ हुआ है एस्तेमा में क्य कौन सा नवर सिस्टम कौन सा पार्ट या कौन सा फंक्शन जो है वो कर रहा है इसके अलावा यही हमने नीचे लाइन लिख रखे कि कि एस्तेमा के अंदर बहुत ज़्यादा ब्रॉंको कॉंस्ट्रिक्शन होता है तब इस वज़े से लोग को सांस नहीं आती अब यह पूर है यह लंग की रूट है दिखाई गई है विस्ट्रल प्यूरा बताई गई है अब यह प्राइमरी सा आगे जागर चरके फृर डिवाईड होरी है सेके ब्रॉंकर सबाफूअगर्स में सेकंड डिवाइड होरी है ठंश्र। ब्यूल में एल्वियोलाय में जाकर के खुल जाएगी, अब एल्वियोल और डक्ट और एल्वियोलाय पे आजाएगी, जब आपने ब्रॉंका ये ब्रॉंक्योल सब पढ़ लिये, तो अब एल्वियोलाय बच गया, यह वो रीजन है लंग का जहां से gas exchange होती है लंग से लेकर के blood तक gas exchange होई respiratory bronchiol आगे जाकर के alveolar duct बनाते है duct जो है वो आगे जाकर के alveolar sac में खुलती है sac जो है वो interconnected alveolar के clusters होते है interconnected alveolar के गुच्छे है जो कि लंग को gives lung an open spongy look जिसे के आपके लंग कैसे दिखाए जाते है sponge जैसे खुलेवे sponge जैसे आपके लंग यसी alveolar के वज़े से दिखाए जाते है लग बग 1.500.000.000 alveolar हर एक लंग के अंदर पाई जाती है 1.500.000.000 है इनका नंबर इतना होना जरूरी है भई तभी गैसे इतनी sufficient gas exchange हो पाई के अपने इतने बड़े बाड़ी को चाहिए पूरी बाड़ी हो किती gas है यह बई किते सारे tissues हैं किते सारी cells है हमारी बाड़ी के अंदर सब को जो है वाक्षन चाहिए होती है तो देनेया काम यह करती है अब यह लंग के लॉब्यूल्स देखिए भई उसके अनाथमी देखिए pulmonary artery के branch दिखाई गई है respiratory epithelium बताई गई है यह पास में bronchial बताई गई है redicular के bronchial artery है smooth muscles इस terminal bronchial के चाहँ तफ smooth muscles दिखाई गई है bronchial artery red से vein blue से और nerve yellow से दिखाई गई है yellow एकदम पतली सी पास में दिख रही है structure यह पतली सी है तो yellow में नर्व है फिर यही वाली bronchial अगर side में खुड़ रही तुसको terminal bronchial अपन कह रहे हैं यह आगे जो की alveolai में खुड़ रही वह respiratory bronchial है यह air sac के चारों तरफ आपको elastic fibers दिखाई गए हैं जिससे की आराम से elastic fiber से क्या फाइदा मिलता है बही contraction relaxation आराम से होता है alveolai का smooth muscles आपको दिख रही है यह branches लाल लाल से धागे जैसे से smooth muscles से जो bronchial के चारों तरफ पाई जाते हैं यह arteriol वगरा आगे जा रहे हैं capillary के bed में जाकर खुल रहे हैं और यह capillary के bed कहा है चारों तरफ है alveolar alveolai के चारों तरफ है यह alveolar duct दिखाई गई है यह lymphatic vessels है यह alveolai के अंदर गई और यह alveolai इस side blue color की तो आपको एकदम साफ alveolai बताई की और उसके चारों तरफ क्या बताएगा है in capillary के bed बताई गई है alveolai जिसके अंदर क्या है सेक है यह थैले है alveolar सेक है यह interlobular septum है जो एक lobule को दूसरे lobule से अलग कर रहा होता है फिर visceral pleura की covering फिर pleural cavity और फिर parietal pleura यह alveolar organization और अच्छे से आपको दिखाया गया smooth muscle, elastic fibers उसके अलावा capillaries तो respiratory bronchial जाज़फ, smooth muscle दिखाई गई है alveolar duct, alveolar cell, alveolar sec बताया गया है तो यह diagram आपको बनाने अगर आपसे पूछे जाते हैं तो यह real picture की कैसे दिखाई दे रहे होता है, SAM से लीगई है, scanned electron microscope से alveolar की section को काट करके cells उसको अच्छे से देखा गया तेखो कितना अच्छा diagram है कितना खुबसूरा सा real picture now alveolus की anatomy देखे भई, इसमें respiratory membrane होती है, septal cells होती है और alveolar की macrophages होती है respiratory membrane, simple scramus epithelium की बनी है, capillar endothelium की बनी वी है, जो की basement membrane को share करती है septal cells, surfactant को produce करेगी जिससे की collapse नहीं होता alveoli का आपस में, ऐसे surfactant septal cells से produce होते है alveoli में macrophages पाई जाते हैं, जो की foreign particles को engulf करने का काम भी करती है तो simple scramus epithelium की बनी होती है alveoli, यह alveolar organization देखो भई, elastic fibers दिखाई गई है, यह septal cells जो की surfactant को secret कर रही है यह लाल-लाल रंग से capillaries हैं जो इसमें खुड रही है, यह alveolar epithelial cells दिखाई गई है यह देखें छोटी से alveolar की macrophages है, alveolar surface पर दिखाई गई है macrophages, नीचे आप देख सकते हैं, यह endochill cells है यह respiratory system है, alveolar organization का अच्छे से diagram, respiratory membrane वगरा के साथ में उपर red blood cell दिखाई गई है, यह देखें, fused basement membrane है, जो की chip की भी obvious अभी fused करें, alveolar epithelium दिखाई गई है, यह surfactant release हो रहे हैं, यह endothillial cells है, nucleus के साथ में, यह capillary की lumen बताई गई है, अब lung की gross anatomy देख लेते हैं, alveolar lie हो गई, देखो pharynx हो गया, larynx हो गया, bronchiol हो गया, alveolar duck, alveolar sex सब पढ़ लिया, तो अब क्या बचा, lung बचा अपना, तो lung के anatomy देखें भाई, lung पांच lobe से मिलकर बना होता है, जो की deep fissure से separate रहती हैं, यह 5 lobes, 3 lobes right lung में और 2 lobes left lung में पाई जाती है, इसका apex जो है, वो first rib के उपर होता है, base जो है, diaphragm पर रहता है, इसका diaphragm पर lung का base और उपर first rib के तक फैलावा इसका apex है, cirrus या cirrus visceral pleura के द्वारे यह covered रहता है, pleural cavity के अंदर यह lung पाया जाता है, जिसमें cirrus parietal pleura की lining रहती है बई, simple है, आम भाशा है, समझ में आ रहा है, एकदम अच्छे से यह देखो, डी fissure के द्वारे divided इसकी 5 lobes, right side में 3 lobes है, left lung में 2 lobes है, left lung में superior lobe और inferior lobe, यहाँ पर cardiac notch बताया गया है, right में superior lobe, middle lobe और inferior lobe, यह नीचे base है, जो की diaphragm पे रहेगा, उपर apex का part है, जो grip की first rip तक extended रहता है, यह thoracic cavity के साथ में अनाथमिक रिलेशन्शिप बताये गए भई lung का, यह media stenum, यह heart के साथ में जुड़े वे देखो, lung दोनो, part बीच में heart और lung, यह pericardial cavity, जो heart की cavity है, और pleural cavity, जो की lung की है, तो right pleural cavity और left pleural cavity, यहाँ पर petal pleural और visceral pleural दो covering है, visceral pleural और parietal pleural, बस इसके साथ ही आपके lung की, यह आप कहें, यह respiratory system के अनात्मी खतम, अब हमें अपनी next class में physiology पढ़नी है, जिसका थोड़ा सा introduction मैं अभी इस class में दे रही हूँ, बाकिया अपन next class में physiology पढ़ेंगे, तो तीन integrated process जो है respiratory physiology से जुड़े हुएं, पहला pulmonary ventilation, दूसा gas exchange, तीसा gas transport, क्या आपका respiratory system क्या करता है, सबसे पहले pulmonary ventilation करता है, यह नाम हमने cardiac में भी पढ़ाई थे, मैंने आपको, आपने पढ़े हैं यह, चीज़ें याद करिए, काडियक में पढ़ाई थी मैंने, pulmonary ventilation में air जो है वो respiratory tract के बाहर से आ रही होती है, और respiratory tract में घुज जाती है, यानि breathing का process pulmonary ventilation है, gases exchange में, alveolai से लेकर circulating blood तक जो gases exchange हो रहा है, वो gases exchange क्यालाता है, यानि blood और interstitial fluid के बीच में, और gas जो ट्रांसपोर्ट हो रही है, वो oxygen जो alveolai से आई थी, वो blood के दुआरा जाती ही cell में घुस रही है, और CO2 cell से alveolai तक आ रही है, यह gas ट्रांसपोर्ट के लाता है, तीन process अपन respiratory physiology में पढ़ते हैं, pulmonary ventilation, gas exchange और gas transport, अब सबसे पहले pulmonary ventilation, जो हम अपनी next class में पढ़ेंगे, pulmonary ventilation एक respiratory cycle है, जो single breathe की बनी होते है, जिसमें inspiration और expiration का process होता है, single breathe में, सांस लेना और सांस बाहर निकालना, inhalation और exhalation, respiratory rate अगर आप देखोगे, तो जो number of cycles per minute चलती है, तो adult normal में तो 12-18 breathe per minute और बच्चे में 18-20 breathe per minute और बच्चे में 18-20 breathe per minute नॉर्मल होती है, alveolar ventilation में air जो हो मूँ करती है, alveoli के अंदर और बाहर, तो pulmonary ventilation के अंदर अपन ने respiratory cycle, respiratory rate और alveolar ventilation पढ़ा, मैंने ये इसलिए पढ़ाई कि मैं सिर्फ एक बार आपको introduction दे दू, physio का, actually physio और पन अपनी next class के अंदर पढ़ेंगे, तो आज करे इतना काफी है, कोई भी आपको doubt हो तो आप मुसे पूछ सकते हैं,